साथियों, मॉड्यूल 17 कोविड-19 pridirshya विद्यालय शिक्षा में चुनौतियाँ और समाधान उत्तर प्रदेश पर आधारित है। इसकी prshnottari पूरा मॉड्यूल हल करने के बाद हम इसको शुरू करेंगे। prshnottari का पहला प्रश्न है, कोविड-19 एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में कैसे संचारित होता है? हंसने से, खर्राटे से, खांसने और छींकने से, व्यायाम से। खांसने और छींकने से संचारित होता है। दूसरा है, छात्रावासियों हॉस्टलर्स के लिए सुरक्षित संगरोध क्वारंटीन सुविधा की व्यवस्था शुरू करने का सही समय क्या है? विद्यालय में प्रवेश लेने के दौरान, विद्यालय को पुनः खोलने से पहले, विद्यालय शुरू होने के बाद, आवश्यकता पड़ने, विद्यालय को पूरा खुला होने से पहले, ये आंसर हमारा सही है। तीसरा है, महामारी की अवधि के दौरान छात्रों के मानसिक कल्याण के मुद्दों को संभालने के लिए सबसे प्रभावी उपाय कौन सा है? निजी शिक्षक, ट्यूटर, शिक्षक, डॉक्टर, शिक्षक परामर्शदाता। इसमें शिक्षक परामर्शदाता हमारा आंसर सही है। फिर है, कोरोना वायरस के कारण होने वाला कोविड-19 रोग किस प्रकार का है? वंशानुगत, संक्रामक, प्रजातीय, जेन, जेनेरिक, विटामिन कमी। तो संक्रामक वाला इसका आंसर सही है। नेक्स्ट है, वैकल्पिक दिवसीय विद्यालय मॉडल को कारगर बनाने में कौन सी प्रमुख चुनौती नहीं है? जागरूकता पैदा करना, स्वाध्याय, लचीलापन, अध्ययन सामग्री। तो इसमें हमारा जो है अध्ययन सामग्री आंसर सही है। नेक्स्ट है, विद्यालय में सामाजिक दूरी को बनाए रखने का प्रभावी तरीका क्या है? पहला है, आय समूह के अनुसार वैकल्पिक दिवसीय विद्यालय शिक्षा, बोले जाने वाली भाषा के अनुसार वैकल्पिक दिवसीय विद्यालय शिक्षा, तीसरा सामाजिक पृष्ठभूमि के अनुसार वैकल्पिक दिवसीय विद्यालय शिक्षा, फिर छात्रों के क्रमांक के अनुसार वैकल्पिक दिवसीय विद्यालय शिक्षा। ये हमारा चौथा आंसर इसका सही है। नेक्स्ट है, छात्रों को कोरोना वायरस के प्रचार प्रसार से बचने बचाने के संबंध में विद्यालय में सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए कौन जिम्मेदार है? एक प्रधानाचार्य, शिक्षक, माता-पिता, सभी हितकारी। तो इसका हमारा जो है आंसर जो है सभी हितधारक जो है आंसर सही है। नेक्स्ट है, किसी व्यक्ति को कोविड-19 महामारी से संक्रमित होने से बचाने के लिए सबसे उपयुक्त विधि कौन सी है? सामाजिक दूरी, दोस्तों के साथ गपशप करना, हाथ मिलाना, जॉगिंग। तो सामाजिक दूरी इसका आंसर सही है। नेक्स्ट है, दुनिया भर में हाल में खोजी गई संक्रामक बीमारी कौन सी महामारी बन गई है? Typhoid, COVID nineteen, swine flu, Ebola. सभी लोग जानते हैं कोविड-19 के दौर चला है 2020 में, इसलिए कोविड-19 इसका आंसर सही है। फिर छात्रों के अधिगम के परिणाम का समय समय पर मूल्यांकन फिर डैश और शिक्षण विधियों में मदद करता है।
शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में सुधार करने, दूसरा है छात्रों की योग्यता के बारे में जानने, तीसरा है छात्रों को ग्रेड देने और चौथा छात्रों की बुद्धि की पहचान करने। तो इसका सही आंसर है शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में सुधार करने। नेक्स्ट है, सबसे पहले पूरा मॉड्यूल सही से पढ़ना है, पढ़कर समझकर तब उसको हल करना चाहिए और अंत में prshnottari के उत्तर देने चाहिए। धन्यवाद।